नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। प्रिय शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः स्वागत है। आज मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय पुरी से आप सबके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत बीसवां पाठ जो विष्णु सूक्तम है, उसके अध्ययन के लिए मैं उपस्थित हूँ। हम इस सूक्त को दो भागों में पढ़ेंगे। प्रथम भाग आपके लिए प्रस्तुत है। अस्मिन् पाठे विष्णु सूक्तम मित्रावरुण सूक्तं च पाठ्यत्वेन विद्यते। यह जो बीसवां पाठ है, इसमें दो सूक्त पाठ्य विषय के रूप में उपलब्ध हैं। प्रथम विष्णु सूक्त और द्वितीय जो है मित्रावरुण सूक्त है। पूर्व में हम विष्णु सूक्त का पाठ करेंगे, विष्णु सूक्त को पढ़ेंगे और उत्तरार्ध में मित्रावरुण सूक्त को पढ़ेंगे। वेदाः भारतीय संस्कृतेः प्राणरूपाः। धर्माधर्मनिर्णये कर्तव्याकर्तव्यनिर्णये च वेदा एव परमप्रमाणभूताः भवन्ति भारतीयानाम्। आपको पहले बताया गया है कि भारतीय मनीषियों के लिए वेद जो हैं प्राण तत्व हैं। किसी भी धार्मिक कार्यों में निर्णय के लिए वेदों को ही प्रमाण के रूप में विद्वानों ने एक मत से प्रशंसा किया है और वेदों को ही स्वीकारा है। ज्ञानार्थकात् विद्धातोः घञ प्रत्यये कृते सति वेद शब्दः सिद्ध्यति। ज्ञान अर्थ से ज्ञानार्थक जो विद धातु है, उस धातु से घञ प्रत्यय के संयोग से वेद शब्द की सिद्धि होती है। चत्वारो वेदाः ऋग्यजुस्साम अथर्वभेदात् प्रतिवेदं पुनः मंत्रः ब्राह्मणम् इति द्विविधो विभा विभागः महर्षिभिः प्रकल्पितः। जैसा कि आप जानते हैं, ऋग, यजुः, साम और अथर्व यह चार वेद हैं। इन चारों भी वेदों के मंत्र भाग और ब्राह्मण भाग पुनः ये दो प्रकार के विभागों का कल्पना महर्षियों ने किया है। मंत्रस्तावत यज्ञाद्यनुष्ठान कारणभूत द्रव्य देवतादि प्रकाशकः। वेदों के जो मंत्र भाग हैं वो यज्ञानुष्ठान के मुख्य कारणभूत जो द्रव्य देवता इत्यादि हैं उनको बताने वाले हैं।
और वेदाः वेदस्य ब्राह्मण भागः ब्राह्मण भागस्तु विध्यर्थवादादि प्रतिपादकः अनेकविधः। वेदों के जो ब्राह्मण भाग हैं वो यज्ञ यागादियों के विधि, अर्थवाद इत्यादि के प्रतिपादक हैं। अनेक प्रकार के ब्राह्मण भाग भी उपलब्ध होते हैं। उनमें प्रथमः ऋग्वेदः तत्र, ऋग्वेद उसमें सबसे प्रथम है, वह स्तुत्यात्मक है। उसी ऋग्वेद के दो विभाग हैं, मंडल क्रम से और अष्टक क्रम से। ऋग्वेद के प्रथम मंडल में चतुःपंचाशदधिकैकशतम एक सौ चौवनवा सूक्त विष्णु सूक्त के नाम से कहा जाता है। इस विष्णु सूक्त में विष्णु की महिमा और स्तुतियाँ इत्यादि वर्णित हैं। इस पाठ में विष्णु सूक्त के कुल छह मंत्र प्रतिपादित हैं और इस सूक्त के दीर्घतमा ऋषि हैं और विराट त्रिष्टुप छंद के मंत्र हैं इसमें और इन मंत्रों के विष्णु देवता हैं। इस सूक्त में मुख्य रूप से विष्णु की शक्तियों का, विष्णु के पराक्रम रूपी कर्मों का वर्णन किया गया है। विष्णोः समीपे यत् यत् प्रार्थितम तदपि प्रकटितम। यजमान विष्णु से अपने अभीष्ट के लिए जो जो प्रार्थना करता है, उन सभी चर्चाओं को यहाँ बताया गया है। इस पाठ के मुख्य उद्देश्य इस प्रकार हैं। सूक्तस्थानां मंत्राणां संहिता पाठम ज्ञास्यति। सूक्त में आए हुए मंत्रों का मूल संहिता पाठ आप जान सकेंगे। इन मंत्रों के पदपाठों को भी आप जान सकेंगे और मंत्रों का अन्वय करने में आप विद्वान बन सकेंगे। मंत्रों के सरलार्थ आप जान सकेंगे। सूक्त के तात्पर्य को और सूक्त के तत्व का बोध आपको सहजतापूर्वक इस पाठ से हो जाएगा। इसका प्रथम मंत्र इस प्रकार है। ओम विष्णोर्नुकं वीर्याणि प्रवोचं यः पार्थिवानि विममे रजांसि। यो अस्कभायदुत्तरं सदस्थ विचक्रमाणस्त्रेधोरुगायः। यह मूल पाठ हुआ। इसका पदपाठ इस प्रकार है। विष्णोः नु कम वीर्याणि प्रवोचम यः पार्थिवानि विममे रजांसि यः अस्कभायत उततरम सधस्थम विचक्रमाणः त्रेधा उरुगायः। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। मंत्र में कहा जाता है, विष्णोः नुकम वीर्याणि प्रवोचम। यजमान कहता है, अहम शीघ्रमेव विष्णोः वीरपूर्वकाणां वीर्यपूर्ण कार्याणां वर्णनं करिष्यामि। मैं विष्णु के समस्त वीर्यपूर्ण कार्यों का, पराक्रम संबंधित कर्मों का वर्णन करूंगा। यह महान गति संपन्नः पादत्रयं गत्वा पार्थिवानि अमायत। कहा, जो अत्यंत महान है, अत्यंत वेग गति संपन्न है, वह विष्णु तीन पग से चल करके संपूर्ण पृथ्वी में व्याप्त होता है। किंच यह प्रशस्तम मेलस्थानम निर्माति स्म। पवित्रात्माओं के लिए जो अत्यंत प्रशस्त मेलन स्थान जहाँ साक्षात विष्णु से जीव का मिलन होता है, ऐसे विष्णुलोक का निर्माण करता है। अस्य अयं भावः यत् यथा सूर्यः स्वाकर्षणेन सर्वान् भूगोलान् धरति तथा सूर्यादीन् लोकान् कारणं जीवांश्च जगदीश्वरो धत्ते। य इमान् असंख्यलोकान् सद्यो निर्ममे यस्मिन् इमे प्रलीयन्ते च स एव सर्वैः उपास्यः। अर्थात जो सम, जो सूर्य अपने विशिष्ट आकर्षण से संपूर्ण भूलोकों का, संपूर्ण भूगोलों का धारण करता है तथा सूर्य आदि लोकों के जो कारण रूप हैं, मुख्य जगदीश्वर जो हैं, जो सूर्य को भी धारण करते हैं और इस असंख्य लोक का निर्माण सद्य करते हैं और जिनमें यह संपूर्ण लोक प्रलय प्राप्त होता है, सएव सर्वैः उपास्य, वही परब्रह्म विष्णु सबके उपास्य हैं। हम सभी जीवों को उन्हीं विष्णु की उपासना करनी चाहिए। अग्रिम मंत्र है, प्रतद्विष्णुस्तवते वीर्येण मृगो न भीमः कुचरो गिरिष्ठाः। यस्योरुषु त्रिषु विक्रमेश विक्रमणेष्वधिक्षियन्ति भुवनानि विश्वा। यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार है। प्र तत् विष्णु स्तवते वीर्येण मृगः न भीमः कुचरः गिरिस्थाः यस्य उरुषु त्रिषु विक्रमणेषु अधिक्षियन्ति भुवनानि विश्वा। इस मंत्र का सरलार्थ विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया, विष्णु यस्य त्रिषु पादेषु समस्त प्राणी निवसति, अर्थात विष्णु वह है जिसके पादत्रयों में समस्त प्राणिजात निवास करते हैं, अर्थात समस्त भू भुव स्व तीनों लोग जिसके पादत्रय में हैं। और यह वीर्ययुक्त कार्याय स्तुत्यः भवति, जो पराक्रम संबंधित कार्यों के लिए स्तुत्य होता है, जिसकी स्तुति वीरतापूर्ण कर्मों के लिए की जाती है। यथा पर्वते निवसन्तः किंच स्वेच्छया विचरन्तः भयंकराः पशवः, जिस प्रकार पर्वत आदि में निवास करने वाले, अपितु अपने इच्छा से विचरण करने वाले भयंकर जो पशु वगैरह होते हैं, उसी प्रकार यह विष्णु भी समस्त प्राणियों में निवास करने वाला होता है और वीरयुक्त कर्मों को करने वाला होता है। यह भयंकर पशु उपमा के रूप में यहाँ दिया गया है। भयंकर पशु का अर्थ यह है कि जंगल में जो भय करने वाले, जिनको देख करके सामान्य मनुष्यों को भय प्राप्त होता, ऐसे पशु जिस प्रकार जंगल में स्वेच्छा से विचरण करते हैं, उसी प्रकार यह विष्णु समस्त प्राणियों में अपने तीन पादों से विचरण करता है। अग्रिम मंत्र है, प्रविष्णवे शुषमे तु मन्म गिरिक्षत उरुगायाय वृष्णे, य इदं दीर्घं प्रयतं सदस्थमेको विममे त्रिभिरत्पदेभिः। यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ है इस प्रकार है, प्रविष्णवे शूषम एतु मन्म गिरिक्षते उरुगायाय वृष्णे, यह इदं दीर्घं प्रयतं सधस्थम एकः विममे त्रिभिः इत पदेभिः। इस मंत्र में कहा गया कि मम शक्तिशाली प्रार्थना, यजमान कहता है मेरी अत्यंत शक्तियुक्त प्रार्थना उस भगवान विष्णु तक प्राप्त होवे, जो प्रशस्त लोके वासकारिणम प्रशस्त पादयुक्तम इच्छापूर्तिकारकम विष्णुम प्रति गच्छेत। मेरी प्रार्थना जो संपूर्ण लोकों में रहने वाले और प्रशस्त पाद से युक्त संपूर्ण लोकों की इच्छा पूर्ति करने वाले भगवान विष्णु के प्रति जाए, भगवान विष्णु के लिए मेरी यह प्रार्थना है। यह आत्मनः साधनायाः प्रशस्त मेलनस्थानं त्रिभिः पादैः अमायत, जो अपने विशिष्ट साधनों के द्वारा स्वयं से जीवात्माओं को मिलन करने के लिए ऐसे दिव्य स्थान का निर्माण किया जो तीन पादों से संपूर्ण जीवात्म जीवलोक में प्रविष्ट होते हैं, ऐसे विष्णु के प्रति मेरी प्रार्थना प्राप्त होवे। इस मंत्र का मूल भाव है कि न खलु कश्चिदपि अनंत बलयुक्तं जगदीश्वरम अंतरेण इदं विचित्रं जगत् स्रष्टुं धर्तुं प्रलयितुं च शक्नोति। भगवान जगदीश्वर के अतिरिक्त और ऐसा कोई बलवान नहीं है जो इतने विचित्र जगत की सृष्टि कर सके, जगत को धारण कर सके और जगत का प्रलय कर सके। तस्मात् एतं विहाय अन्यस्य उपासनं केनचिदपि नैव कार्यम्। अतएव इस विष्णु के अतिरिक्त और किसी अन्य देवता की उपासना नहीं करनी चाहिए, ऐसा इस मंत्र में प्रतिपादित किया गया है। धन्यवाद।